है बिल्कुल फ्लाइट ऑप्रेशन रेजुम हो चुका है जैसे कल दिन बर यह ऑप्रेशन सस्पेंट रहा था और तमाम परवाजे कैंसल हुए थी लेकिन आज जो आप तक की जो परवाज है वो फ्लाव काकी उसे चाहिए लेकिन आप कुछ देर कबल इंडीकों की सब्सक्राइब करेंगे जिस तरह से लगाता जो परवाजे धिले हो रही थी और कहीं नहीं पोछ पाते लेकिन आप जिस तरह से जो फ्लाइट ऑप्रेशन रेजुम हुआ है तो पहली प्रियोर्टी में जिन लीडर्स को पार्लिमेंट पोछना है वो निकलेंगे जो जो मुसाफिर वगेरा है यह तूरिस्ट वगेरा है वह निकल रहे है और उप्र अच्छा चलते क्योंकि मैंने कहा कि पहले यह एक पोजो फ्लाइट है बेलेंड कर चुकिया यहां पर और पुछ फ्लाइट है यहां से हाँ से आप टेक अफ होगी किटिक आप सिर्फेस विर्कुल क्लियर है आप लेकिस तरह से आप जो यह एरपोड की तरफ जा रहा है है अपना सफर जारी रहा है और जैसे आप कहा रहे थे कि पार्लिमेंट का सेशन है और कई लीडर यहां पर फसे है जो बारत जोड़ो यापरा का हिस्व बनने आये थे और वो अहलां कि अगर कल भी वेदर ठीक होता शायद उनको कल ही निकलता है लेकिन इस तरह से जो फ्लाइट ऑपरेशन कल भी कैंसल हुआ था वो यहां पर फसेत है और सुबह से ही वो इस इंतजार में थे कि कब यहां पर जो फ्लाइट ऑपरेशन है वो रोजिम होगा और वो आपना जो पार्लि हुई है वो आज एक बेजे तक मेहतमा मुस्नियत के मताबिक ख्लावडी रहेगा हल्की फुल्की बरवारी का इमकान है वारिश होने का इमकान है तो जिस तरह से जो यह बरवारी हुई थी अभी मैंने मेशिनरी लगी थी और सड़ के क्लियर की गई थी और हालां कि यह भी एवलाश प्रोन एरियाज है वहां पर भूमे ना जादा किंकि किसी भी खुजवार वागया से निमटने के लिए अगर पहली एडवेजरी जारी की जाएगी तो कई हाथ साथ से बचा जा सकता है क्योंकि इसी तरह की यह कई तरह की एडवेजरी है या खासकर जो एवलाश आश्मां का हल दिखाएंगे बिसने साथ पफिरसे यह अबराल ओड ही हुण भरत एवह पिर से लिए बारी बरवारी का इमकान हो सकता है तो सामने लेकिन हिना कुद्रत है कुछ भी कहना कुछ भी हो सकता है बिल्कुद आब इस विजिबिल्टी के बारे में एक बार फिर से जाना चाहेंगे क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो हमारा चैनल देख रहे हैं और सफर करने का इरादा रखते हैं खास तो और पर उन तमाम लोगों के लिए बिल्कुद है ना अब विजिबिल्टी बहतर हो चुकी है सिनगर एरफूर्ट पे जिस तरह से जो परवाज़ को आपरेशन है वो शुरू हुआ है तो यानि 900 मीटर से जाइद विजिबिल्टी है इसे कबल जो हमने मौर्निंग में इन से अपडेट लिया था उस वक्त 200 मीटर थी और अब यह 900 से जाइद हुई है जिसके बाद जो फ्लाइट ओपरेशन है वो रिजूम हो चुका है सर्फेस इन्होंने हाली आपके पीछे जो रोड नजर आ रही है वो भी साफ नजर आ रही हमानके कल जो तस्वीर आई थी उस पे साफ तो आपर देखा जा रहा है कि स्टोंफॉर्स जबरदस्थ हुआ है यानि लगतार मशिन्री लगी हुई है सरकोपर से बर्फटाने के लिए बिल्कुल हिना हम आपको ये तफ्वीरे भी दिखाएंगे ये आईजी रोड है बिसके लिए जो एरपोड की जाने में जाता है तो यहां पर भी इस रोड को कल ही क्लियर किया गया था जैसे बासी रोड को क्लियर गया था लेकिन अहिना एक प्रॉब्लम आती है जो ये सड़क के किनारे बर्फ जमर रहती है ये चलने फिरने में मुश्कला का सामना करती है क्योंकि सड़क काफी चोड़ी नहीं है उसके बाद बर्फ हटा ही जाती है लेकिन कुछ मकामात और आप देखे जैसे यहां पर साइड में जो बर्फ है वो जमा है जो जो गारिया है उनका चलना बेर मुश्कला हो जाता है और कई हादसात के शिकार हो जाता है ऐसे में लोगों से यही अपिल की जाती है जो इंतिजामिया है या ट्राफिक पुलिस है कि ड्राइब कियरफली आराम से चलिये क्योंकि बरब की वाज़े से कई भी भी फिसलम पाइदा हो सकती है और तारू में रस्टिक्शन ना होनी के वाज़े से गारी सिकूर कर सकती है जिसके वाज़े से जो हाथा होने का खत्रा लाहत रहा है ना जी बिलकुल आबिद और लगतार खासतोर पर फ्लाइट्स और ट्रेन के तालुख से हम अपने नाज़ीन को ये अपडेट दे रही है और यही कहा जा रहा है कि घर से निकलने से पहले अगर आपका सफर का इरादा है तो पूरी तरह से बाख़बर होकर ही निकले आबिद बहुत जल्दी ट्रेन के तालुख से भी जाना चाहेंगे ट्रेन का सफर जो लोग कर रहे हैं उनके लिए क्या कुछ इतला है जैसे कि हवाई सफर के साथ साथ कल ट्रेन खिदमा भी मुतासर हुई थी और आज सुबा सारे आख के बाद जो ट्रेन सर्विस है वे भी बहुत हो चुकी है लेकिन वह पार्शली बहाल है क्योंकि बान्यहाल की जानिव जो ट्रेन जारे हैं वह पूरा बाने खाल नहीं जाएगी सडोरा एक्सीटेशन है वहां तक वह ट्रेन चलेगी बाकि जिस तरह से हमने कल भी तसुरे की थी जो रेल्वे लाइन है या रेल्वे ट्रैक है उस वर काभी बरब जमा थी क्यूंकि दिन बर बारी बरब बारी हो रही थी उस वज़े से जो ट्रेन ऑपरेशन है उसे भी रोकना पड़ा था और जो रेल्वे स्केशन से वहां पे हमने कल दिखाया सनाटा चाया हुआ था और लगतार मौसम का हाल खासतोर पर आमदुरफ्ट के तालुख से पने तबाम नाज़ीन को हम अपडेट देते रहेंगे और आप खुद भी अपना वहां बहुत ख्याल रखिये तो नाज़ीन हमारे तमाम तर जो साथी हैं वो चपे चपे पर वादी में मौजूद हैं वहां तबाम तर साथी आप तक अपडेट पहुचा रहें